हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका आपके अपने यूट्रूब चैनल क्रिकेट एक्सपोर्ट में दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बानखेड़े स्टेडियम मुंबई के लिए अपडेटिट पिछ रिपोर्ट लेके आए हैं मुंबई इंडियन्स का ये होम ग्राउन्ड है जहां पर मुंबई इंडियन्स की टीम को अपने होम ग्राउन्ड के सभी साथ मुकाबले खेलने थे इन में से 6 मुकाबले हो चुके हैं आखरी मुकाबला इस venue का 21 मई को संदाइजर हैदराबाद के अगेंस्ट मुंबाई इंडियन को खेलना है और इस वीडियो में हम सारे मुकाबलों का साट डिस्क्रिप्शन लेते हुए हाइलाइटर पॉइंट को इंगीट करते हुए अन्तिम में हम एनालिटिकल समरी देखेंगे कि अब तक इस venue पे हमें क्या देखने को मिला है वीडियो काफी जो वर्जस्त होने वाला है अंत तक जरूर देखिएगा लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लिए साथ ही नोटिफिकेशन के वेल पर आल वाला बटनार कर लिए दोस्तों बात करें बानखेडे की पिच के बारे में हलाकि बाई नेचर बानखेडे की पिच थोड़ा सा तेज गेदवाजों को भी मदद मिलती है लेकिन इस सीजन जितने भी मैचेज हुए है ज्यादातर समय पे यहाँ पर बल्ले बाजी अनकूल पिच देखने को मिली है वैसे जो यहाँ पर मुकाबले हुए हैं इनमें से पहला मुकाबला हमें 8 अपराइल को देखने को मिला था मुंबई इंडियन CSK के सामने थी और इसी मुकाबले में थोड़ा सा सुरुआती समय में तेज गेदवाजी हावी हुई थी मुंबई इंडियन ने 20 अबर में 8 विकेट पे 157 रन बनाए और इसके जवाब में CSK की टीम मातर 18 दसमवेक अबर में 3 विकेट के नुकसान पे 169 बनाके मुकाबला जीत लिया था इस मुकाबले में 11 विकेट गिरे थे जिसमें 4 विकेट तेज गेदवाजों के नाम तो 7 विकेट स्पिनर्स के नाम आये थे इसके बाद दूसरा मुकाबला 16 अपरैल को देखने को मिला यहाँ पर केकेयार थी मुमबई के सामने केकेयार की टीम 6 विकेट पे 185 रन बनाई इसमें बैंकटे सायर ने सांदार सतक लगाया लेकिन यह स्कोर भी छोटा पड़ गया मुमबई इंडियंस के सामने मातर 17.4 ओवर में आसानी से 5 विकेट के नुकसान पर 186 बनाके मुमबई इंडियंस ने मुकाबला जीत लिया था इस मुकाबले में 11 विकेट गिरे थे जिसमें तेजगेद बाजो के नाम 5 तो इस्पिनर्स के नाम 6 विकेट आये थे तीसरा मुकाबला इस में नुपर 22 अपरेल को खेला गया था मुमबई के सामने पंजाब किंग्स थी और ये हाई वोल्टेज मुकाबला हुआ था जहां पर धेरो स्कोर बने थे पंजाब किंग ने यहां पर आठ विकेट पर 214 रन का बड़ा स्कोर बनाया था तो वहीं पर जवाब में मुमबई इंडियस की टीम भी हलाकि बढ़ियां फाइट किया लेकिन 201 तक ही पहुँच पाई 13 रनों से मुकाबला हार गई 6 विकेट के नुकसान पर 201 रन बनाये मुमबई ने कुल मिला के इस मैच में 14 विकेट गिरे जिसमें तेज येदवाजों के नाम 10 तो इस्पिनर्स के नाम 3 विकेट आये 1 रन आउट हुए इसके अलावा अगला मुकाबला 30 अपरेल को देखने को मिला राजस्थान रायल्स थी यहाँ पर भी हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिला राजस्थान रायल्स मुमबई की अगेंस्ट पहले बैटिंग करते हुए 7 विकेट पे 212 रन का बड़ा स्कोर बनाया इसमें ये सस्वी जैसवाल ने सांदार 124 रनों की इनिक खेली तो मुकाबले में 11 विकेट गिरे जहां तेज गेज बाजो के नाम साथ तो इस्पिनर्स के नाम चार विकेट आए वहीं पर इसमेन्यू का अगला मुकाबला 9 माई को हुगा आरसीवी की टीम थी मुमबई के सामने और आरसीवी ने 6 विकेट पे 199 रन बनाये पहले खेलते तावर तोड़ 83 रन बना के मुकाबला जिताया कोल मिला के इस मुकाबले में 10 विकेट गिरे 7 तेज गेज बाजो के नाम और 3 इस्पिनर्स के नाम आए इसके अलावा अंतिम मुकाबला जो हमको देखने को मिला 12 माई को देखने को मिला यहाँ पर मुमबई इंडियन के साम पर कुल मिला के 13 विकेट गिरे जिसमें 5 तेज गेज बाजो के नाम तो 8 विकेट इस्पिनर्स के नाम आया है दोस्तों इन 6 मुकाबलों के लिए अब तक 4 पीचे जुपयोग की जा चुकी है और यह अलग-अलग पिच पर थोड़ा सा वैरियेसन देखने को मिल रहा है यहां पर हम टॉस के बाद पिच कंडिशन देने के साथ साथ यह बताते हैं कि इस पिच पर इस मुकाबले में क्या इंपक्ट पड़ेगा इसके अलावा एक डीम लेवन टीम भी देते हैं टेलिग्राम का लिंक हमने चैनल के और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है या फिर आप वैसे भी टेलिग्राम पर किरकेट एक्सपर्ट बाई वीवेक नाम से सर्च करके जॉइन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री है और यहां पर हम टॉस के बाद सब के लिए बिल्कुल फ्री में सारे कंटेंट प्रोवाइड करते हैं मात्रे एक ही प्लेट स्कूर देखे तो पहले इनिंग का एबरेज स्कूर 198 का तो दूसे इनिंग का एबरेज स्कूर 192 का देखने को मिला है कुल मिला के यहां पर 6 मैचों में 70 विकेट गिरे हैं 40 विकेट पहले इनिंग के तो 30 विकेट दूसे इनिंग के हैं यहां पर विकेट लेने वाले गे लिए हैं 17 विकेट पहले इनिंग में और 14 विकेट दूसरे इनिंग में अगर हम पहले इनिंग का स्कोरिंग पैटर्न देखे तो 150 से कम यहां पर इस सीजन आईपियल में नहीं बना है 150 से 179 तक कायोग एक बार 170 से 189 तक भी एक बार बना है 190 से 210 के बीच एक और 210 प्लस यहां पर तीन बार अब तक बन चुके हैं तो आप समझ सकते हैं किस कदर से यहां पर बल्लेवाजी डोमिनेट की है और इस इस अंतिम मुकाबले में कौन सी पिच पर खेल होगा और इसका क्या इंपैक्ट रहेगा जानने के लिए आप हमें टेलिग्राम पर जॉइन कर लिए वीडियो को पूरा देखने के लिए धन नवा दोस्तू